Hello friends, welcome to my channel diet and fitness. मैं हूं आपकी होस्ट Dietician Akankska. आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि ubli hui sabjiyan खाने से हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि जिन्होंने उबली सब्जियां, boiled vegetables का नाम सुनते ही नाक सिकुड़ लिया होगा कि उबली सब्जियां जो होती है अच्छी नहीं लगती है, टेस्ट अच्छा नहीं आता है। और फिर बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि सब्जियां उबली हुई तो छोड़ो, जो रेगुलर हमारी सब्जी बनती है घर पे उसमें से भी बहुत सारी सब्जियां नहीं खाते हैं। लेकिन जो सब्जियां होती है उनसे हमारे शरीर को कई सारा पोषण मिलता है। बहुत सारे विटामिन्स है, मिनरल्स है, फाइबर है, एंटीऑक्सीडेंट है, ऐसे कई सारे पोषक तत्व इन सब्जियों से हमें मिलते हैं। और इस प्रकार से दोस्तों सब्जियां जो होती है वो कैलोरीज में कम होती है और पोषण से भरपूर होती है। उसी के साथ साथ अगर आप boiled vegetables यानी कि ubli hui sabjiyan खाते हो तो वो और भी ज़्यादा हेल्दी होता है, क्योंकि फिर जो भी हम फ्राई करते हैं सब्जियां, जब भी जैसे कि भून के बनाते हैं तब उसमें हम बहुत सारा तेल डाल देते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे मानते हैं कि अच्छे से अगर हम तेल नहीं डालते हैं तो सब्जी को स्वाद नहीं आता है, जो कि एक हद तक सही भी है। अच्छे से अगर आप पकाते हो तो बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आप कम तेल में बनाते हो तो बिल्कुल भी उसे स्वाद नहीं आता है। और फिर जब भी आप इतना तेल डालते हो तो एक तो उसमें से कैलोरीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि तेल की कैलोरीज़ उसमें आ जाती है। ubli hui sabjiyan खाने से ये फ़ायदा होता है कि कैलोरीज़ एकदम ही कम, क्योंकि आप तेल नहीं डाल रहे हो उसमें। और जब भी हम सब्जियां भून के बनाते हैं तो फिर उसमें से कई सारे पोषक तत्व होते हैं वो भी निकल जाते हैं। तो उबली सब्जियां खाने से ये भी एक फ़ायदा होता है कि बहुत ज़्यादा जो पोषक तत्व होते हैं वो उसके अंदर रह जाते हैं और फिर उन सारे पोषक तत्वों का फ़ायदा हमारे शरीर को मिलता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ubli hui sabjiyan खाने से हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज का हमारा वीडियो। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी ऐसी जो नई नई वीडियोज़ आती रहती है वो सारी वीडियोज़ आप तक पहुंच जाएगी। तो सबसे पहला फ़ायदा है ubli hui सब्जियों का कि ये किडनी स्टोन्स का खतरा कम कर देती है। तो किडनी स्टोन जो होते हैं वो ऑक्सलेट से बनते हैं। ऐसे नहीं है कि सिर्फ ऑक्सलेट से बनते हैं, लेकिन किडनी स्टोन्स में जो प्रकार होते हैं कुछ कुछ कैल्शियम से बनते हैं, कुछ कुछ ऑक्सलेट से बनते हैं। तो ऑक्सलेट्स जो होते हैं वो सब्जियों के अंदर होते हैं, खासतौर पे जो हरी पत्तेदार सब्जियां होती है उनमें इनका प्रमाण होता है। तो उसी के कारण आप अगर ऐसी सब्जियों को उबालते हो तो उसमें से ऑक्सलेट्स जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा हद तक कम हो जाते हैं और फिर उसके कारण किडनी स्टोन्स का खतरा यहाँ पे कम हो जाता है।
अगला फ़ायदा जो होता है वो है हमारे पाचन के लिए। तो सब्जियां जब भी आप उबालते हो तो उसमें से जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स से बनती है सब्जियों में ज़्यादा तौर पे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, तो जो भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स होते हैं वो सिंपल घटक में ब्रेक डाउन हो जाते हैं, सिंपल कंपाउंड्स में ब्रेक डाउन हो जाते हैं और फिर उसके कारण ये पाचन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो जब भी आपको पता होगा बुखार आता है या फिर दस्त होते हैं, डायरिया होता है, तो ऐसे समय पर लेने के लिए ये काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि ये पाचन के लिए काफ़ी हल्के होते हैं और पेट पे ज़्यादा दबाव या फिर भार नहीं डालते। और एक अच्छी बात ये हो जाती है कि इसमें जो फाइबर का प्रमाण होता है, सॉल्यूबल फाइबर जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक होते हैं, उनका प्रमाण भी मेंटेन होता है। तो उसी के कारण फिर कॉन्स्टिपेशन की समस्या अगर आपको है, कब्ज़ की समस्या है, तो ऐसे लोगों के लिए भी उबली सब्जियां खाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अगला फ़ायदा जो है वो है वीनिंग फूड, यानी कि बच्चे जब छोटे होते हैं और नया-नया खाना चालू कर देते हैं, जो ठोस आहार लेना चालू कर देते हैं, तो जो बीच की जो प्रोसेस होती है, यानी कि लिक्विड से लेके सॉलिड पदार्थों का तक जो जो सफ़र होता है बच्चों का, तो उसे हम कहते हैं वीनिंग फूड। तो ऐसे बच्चों को शुरुआत में देने के लिए ये काफ़ी अच्छा आहार हो जाता है। ubli hui sabjiyan जो होती है, आलू है या फिर गाजर है, शकरकंद है, ऐसे अलग-अलग प्रकार की सब्जियां आप बच्चों को दे सकते हो। पोषण से ये भरपूर होते हैं, अलग-अलग प्रकार के सारे जो पोषक तत्व होते हैं जो बच्चों को मिलना ज़रूरी है, उनके ग्रोथ के लिए काफ़ी आवश्यक होते हैं, वो सारे पोषक तत्व भी इससे मिल जाते हैं। और इनमें पानी का भी कंटेंट जो होता है, प्रमाण जो होता है, वो भी अच्छा होता है। तो इसीलिए छोटे बच्चों को देने के लिए ये काफ़ी अच्छा आहार हो जाता है। और पाचन के लिए भी आसानी होती है, क्योंकि बच्चों के पेट के लिए जब भी हम नया खाना चालू करते हैं तो एकदम आप कुछ भारी सा पदार्थ अगर उन्हें देते हो, उनकी डाइजेस्टिव सिस्टम जो होती है वो बहुत नाजुक होती है। तो इसीलिए जो माइल्ड पदार्थ होते हैं, सॉफ्ट पदार्थ होते हैं, नरम, उन पदार्थों से ही हमें चालू करना है। तो इसीलिए ऐसे समय पे देने के लिए ubli hui sabjiyan काफ़ी अच्छा पर्याय होता है। ubli hui सब्जियों के साथ साथ बच्चों को आप जो सूप बनते हैं अलग-अलग प्रकार की सब्जियों से सूप बना के दे सकते हो। पालक का सूप है, टमाटर का सूप है, ऐसे सूप बना के भी अगर आप देते हो तो वो भी काफ़ी अच्छा होता है। उसमें से फाइबर का कंटेंट यहाँ पे ज़रूर कम हो जाएगा, लेकिन बच्चों के पेट के लिए इतनी ज़्यादा फाइबर की आवश्यकता भी नहीं होती है। अगर उनका पाचन सही से चल रहा है तो ज़्यादा फाइबर देने की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसे समय पे सूप जो होता है वो पोषण सारा सूप के अंदर आ जाता है और जैसे मैंने कहा कि पानी का भी अंश बच्चों के पेट में यहाँ पे चला जाता है, तो सूप भी आप अलग-अलग सब्जियों के बना के ज़रूर दे सकते हो। अगला फ़ायदा है उबली सब्जियों का एसिडिटी को कम करने के लिए।
तो जब भी आप कोई भी तला हुआ पदार्थ खाते हो या फिर मसालेदार एकदम पदार्थ खाते हो तो उसे पाचन के लिए, उसके पाचन के लिए या फिर उसे पेट के अंदर डाइजेस्ट करने के लिए ज़्यादा एसिड की आवश्यकता होती है। और फिर अगर वो एसिड का प्रमाण बहुत ज़्यादा हो गया तो बहुत सारे लोगों को एसिडिटी की समस्या हो जाती है। तो इसीलिए तले हुए पदार्थों की जगह पे या फिर जो भुनी हुई सब्जियां होती है उसकी जगह पे अगर आप ubli hui sabjiyan खाते हो तो उसके डाइजेशन के लिए ज़्यादा एसिड शरीर में सिक्रीट नहीं होता है और फिर एसिडिटी की समस्या से ये हमें दूर रखता है। उसी के साथ साथ अगर आप ubli hui sabjiyan खाते हो तो पेट में जलन भी कम होती है। पेट के अंदर की जो त्वचा होती है, जो लाइनिंग होती है, उसके ऊपर ये ज़्यादा दबाव नहीं डालती है, तो पेट में जलन कम होती है, इन्फ्लेमेशन जैसे हम कहते हैं वो भी कम होता है। और सब्जियां अगर आप अच्छे से उबाल के लेते हो तो अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस का जो खतरा होता है, संक्रमण का खतरा होता है, वो भी यहाँ पे कम हो जाता है। अगला फ़ायदा है वज़न नियंत्रण के लिए या फिर वज़न कम करने के लिए। तो जो लोग वेट लॉस के diet करते हैं, वज़न कम करने के लिए diet करते हैं, उन्हें ज़रूर पता होगा कि ubli hui sabjiyan, बहुत सारे डाइट्स ऐसे होते हैं जो ubli hui sabjiyan खाने को बोल देते हैं। तो उबली सब्जियां बहुत ही अच्छा ऑप्शन बन जाता है अगर आपको वज़न कम करना है तो। क्योंकि क्या होता है, जैसे मैंने अभी बताया कि जब भी हम सब्जियां भून के बनाते हैं तो तेल बहुत ज़्यादा डाल देते हैं हम उसमें, या फिर अगर आप तेल थोड़ा भी डालते हो तो भी तेल के कैलोरीज उसमें आ जाते हैं। तो जब भी वज़न कम करना होता है तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यही होती है कि कैलोरी आपको कम लेनी है, कैलोरीज़ का इंटेक कम कर देना है। तो उसके लिए ये काफ़ी अच्छा हो जाता है यहाँ पे, क्योंकि सब्जियाँ उबालते समय एक तो कैलोरीज़ कम हो जाते हैं, पोषक तत्व उसके बने रहते हैं, तो पोषक तत्व सारे शरीर को मिल जाते हैं। तो बहुत सारे लोगों को ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन लगता है। अलग-अलग प्रकार की सब्जियां आप उबाल के ज़रूर ले सकते हो और सब्जियों का फाइबर जो होता है वो भी शरीर को मिल जाता है, जो वज़न कम करने के लिए मदद करता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसी गलती कर देते हैं कि सिर्फ ubli hui sabjiyan खा के ही पूरा diet कर लेते हैं, तो ऐसे आपको नहीं करना है। सिर्फ सब्जियां खा के कोई भी diet अगर आप करते हो तो वो गलत हो जाता है। लेकिन आपका जो भी वेट लॉस का diet होगा उसके अंदर आप ubli hui sabjiyan ज़रूर समावेश कर सकते हो, वो आपको काफ़ी मदद करेंगी। अगला फ़ायदा है उबली सब्जियों का हमारी त्वचा के लिए। तो अगर आपको पता होगा कि हमारी त्वचा अगर आपको हेल्दी रखनी है तो उसके लिए आपको एक हेल्दी diet की ज़रूरत होती है। अंदर से जब भी आपका शरीर साफ़ रहता है या फिर हेल्दी रहता है तो उसी का असर आपकी त्वचा पे दिखता है। तो इसीलिए diet के साथ साथ नमी जो होती है, यानी कि पानी का प्रमाण, हाइड्रेशन जिसे हम कहते हैं, वो भी आवश्यक हो जाता है। और ubli hui sabjiyan अगर आप खाते हो तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाती हैं, यानी कि अलग-अलग प्रकार की सब्जियाँ, गाजर है, चुकंदर है, पालक है, अलग-अलग सब्जियाँ आप ले सकते हो, टमाटर जैसी सब्जियाँ भी ले सकते हो।
उबाल के अगर आप खाते हो तो उससे शरीर को पोषण मिलता है, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं इसके अंदर और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो कि त्वचा पे काफ़ी अच्छा असर दिखाती है। यानी कि त्वचा पे जो चमक आती है या फिर पिंपल की मुहासे की जो प्रॉब्लम होती है उन्हें कम करने के लिए ये मदद करता है। और उसी के साथ साथ हमारे बालों के लिए भी ये काफ़ी अच्छे होते हैं। हेयर फॉलिकल्स जो होते हैं उसे स्टिमुलेट करने का काम करते हैं। और जैसे मैंने कहा कि शरीर से जो अशुद्धियाँ अगर आपकी हट जाती है तो फिर उसका भी अच्छा असर आपके बालों पे और आपकी त्वचा पे दिखता है। गाजर जैसी सब्जियाँ अगर आप उबाल के खाते हो तो वो काफ़ी मदद करता है बालों की अच्छी ग्रोथ के लिए या फिर हेयर फॉल जो होता है वो कम करने के लिए। और क्योंकि नमी भी देता है ये शरीर को, तो फिर जो हाइड्रेशन ज़रूरी होता है, जो ड्राई त्वचा दिखती है उसे कम करने के लिए, त्वचा को नमी देने के लिए, और बाल भी कभी-कभार ड्राई दिखते हैं अगर शरीर में पानी की मात्रा कम है, तो ऐसी सारी प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए ये काफ़ी मदद करती है। और अगला फ़ायदा है हमारी इम्यूनिटी या फिर रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए। जैसे मैंने बताया कि एंटीऑक्सीडेंट से ये भरपूर होती है, कई सारे विटामिन्स और मिनरल्स भी सब्जियों में होते हैं, तो अगर आप ubli hui sabjiyan लेते हो तो आपकी इम्यूनिटी, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए भी ये काफ़ी मदद करती है। और दूसरी अच्छी बात ये हो जाती है कि कभी-कभार कोई मुंह में प्रॉब्लम आ जाती है या फिर दांतों में प्रॉब्लम आ जाती है कि आप कोई ठोस आहार नहीं खा पाते हो, चबा नहीं पाते हो, तो ऐसे समय पे लेने के लिए ये काफ़ी अच्छा पर्याय हो जाता है। अगर आपके मुंह में या फिर दांतों में कोई प्रॉब्लम भी आई है तो फिर सब्जियां अगर आप उबालते हो तो अच्छे से नरम हो जाती है, या फिर सूप का ऑप्शन जैसे मैंने बताया वो भी आप ऐसे समय पे ले सकते हो। तो ये इतने सारे फ़ायदे हैं दोस्तों ubli hui sabjiyan खाने से हमारे शरीर को होते हैं। उसी के साथ अब मैं आपको बताती हूँ कि सब्जियाँ पकाने का सही तरीका क्या होता है। बहुत सारे लोग ubli hui sabjiyan यानी कि सब्जियाँ उबालने के लिए बहुत सारा पानी लेते हैं पतीले में, उसमें दो चार सब्जियाँ डाल देते हैं और अच्छे से उसे उबालते हैं ओपन तरीके से, यानी कि उसे खुला रख के भी उबालते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। सबसे पहले तो आपकी गाजर है, मूली है या फिर चुकंदर है, शकरकंद है, टमाटर है, जो भी आपकी सब्जी है वो आपको सबसे पहले अच्छे से धो लेनी है। काटने से पहले सब्जी आपको धोनी है, धोने के बाद आपको सब्जी नहीं काटनी है। तो धोने के बाद आप उसके छोटे-छोटे एक मीडियम साइज़ के टुकड़े कर सकते हो, ज़्यादा बड़े नहीं करने हैं, ज़्यादा छोटे नहीं करने हैं, मीडियम साइज़ के टुकड़े करने हैं। और फिर जितनी आपकी सब्जी है उसके हिसाब से अंदाज़ा लगा के सही मात्रा में आपको पानी लेना है, क्योंकि क्या हो जाता है सब्जी जब भी उबलती है तो उसमें से जो वाटर सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं, कुछ कुछ पोषक तत्व होते हैं जो पानी में उतर जाते हैं। और अगर आप ढेर सारा पानी लेके उसमें सब्जी उबाल देते हो तो फिर उबलने के बाद हम वो पानी फेंक देते हैं, तो आपके पोषक तत्व भी उसके साथ निकल जाएंगे। तो इसीलिए सही मात्रा में पानी लेना है।
और ढक्कन डाल के उसे पकाना है, क्योंकि भाप जब भी निकलती है तो उसके साथ भी आपके पोषक तत्व बाहर निकलते हैं। ढक्कन डाल के जब भी आप पकाते हो तो वो जल्दी भी पकेगा और उसके जो पोषक तत्व है वो भी उसी के अंदर रहेंगे। तो उसी के कारण ऐसे सही तरीके से आपको सब्जी पकानी है। तो इस प्रकार से दोस्तों सही तरीके से उबाल के अगर आप सब्जी खा रहे हो तो उससे आपके शरीर को जो अभी मैंने सारे बताए वो सारे फ़ायदे होंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आपको पता है आपको क्या करना है। आपको करना है वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो सवाल भी आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं अब आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।